हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग Jac Board Class 8 का, Jac Board Class 8 का सेकेंड टर्म का इंग्लिश का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। यहाँ पर हम लोग जो भी क्वेश्चन देखेंगे पूरा का पूरा सिर्फ सेकेंड टर्म से है। ओके, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जितना भी यहाँ पर मैं क्वेश्चन बताने वाला हूँ सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि यही क्वेश्चन रहेगा सबका सब, लेकिन इसमें से भी क्वेश्चन रहेगा आप लोगों का एग्जाम में। तो चलिए सेकेंड टर्म में जो भी चैप्टर से पूछा जाएगा सभी चैप्टर से दो तीन क्वेश्चन मैंने यहाँ पर पिकअप किया है। तो हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। देखिए पहला क्वेश्चन है, what had caused blockage of the drain. इसका आंसर इस प्रकार आप लिख सकते हैं, polythene bags and styrofoam cups debris had clogged the rain water drain which caused blockage of the drain. फिर देखिए second question, who had asked Preksha to participate in the essay competition. किसने एसे कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए कहा? तो इसका उत्तर इस प्रकार आप लिख सकते हैं, her class teacher had asked Preksha to participate in essay competition, class teacher ने कहा। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the highlight of Mary Kom's childhood. Mary Kom के बचपन की क्या विशेषताएं हैं, क्या हाईलाइट है? इसका आंसर आप इस प्रकार लिखिएगा, Mary Kom was born in a poor family of rural Manipur. She grew up humble surrounding, helping her parents with farm related chores, going to school and learning athletics initially and later boxing simultaneously. ये है मैरी कॉम की बचपन की बातें। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। Who is the first Indian woman to win an Olympic medal? Olympic medal जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा P V Sindhu is the first Indian woman to win an Olympic medal. इसे भी आपको याद कर लेना है, पी वी सिंधु फर्स्ट महिला थी जिसने ओलंपिक पर मेडल जीता था। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। Which awards and how many titles has Sania Mirza won? Sania Mirza कितना प्राइज और अवार्ड जीती है बताना है। तो इसका उत्तर देखिए, Sania Mirza have won a total of 41 W T A and 4 I T F title to her name. इसे भी आपको याद कर लेना है। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा लंबा ज़रूर है, लेकिन ये क्वेश्चन आने का पूरा पूरा चांस है। अगर आप पूरा पाँच का पाँच नहीं याद कर सकते हैं तो कम से कम तीन चार, कम से कम चार याद कर लीजिएगा। ओके, पक्का चार याद कर लीजिएगा। देखिए, what was Sneha's rules for a new religion? New religion के लिए नेहा के पास क्या, अ, नियम थे, क्या रूल बनाई थी नेहा? तो इसका उत्तर देखिए, Neha's rules for a new religion. A number देखिए, the sun is our father because he gives us enemy. B देखिए, the earth is our mother because she sustain us. C देखिए, tree are our elder brother and sister who give us, who give us oxygen, food and shelter. फिर देखिए D number, animal are our younger brother and sister who also help us. फिर देखिए E number, thus we must help and protect our family. तो ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप पूरा याद कर लीजिएगा, ठीक है। छोटा छोटा है, एक एक लाइन का है, पूरा याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए, why did Sneha hug her friend with eyes full of tears? रोते हुए आंखों के साथ स्नेहा अपने फ्रेंड को क्यों गले लगाई? तो इसका उत्तर आप इस प्रकार लिख सकते हैं, as Preksha revealed the suspense that she submitted her essay, knowing this Sneha hugged her friend, Preksha tears rolling down her cheeks. तो इसे आप नोट कर लीजिए, याद कर लीजिएगा। अब देखिए अगला question, why was Sneha disappointed? Sneha क्यों उदास थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा, Sneha was disappointed because she lost her essay, some had thrown it away as a waste paper. किसी ने स्नेहा का एसे को वेस्ट पेपर के जैसे फेंक दिया था, इसलिए स्नेहा उदास थी। फिर देखिए अगला question, why did the principal call Sneha to the dash? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, the principal called Sneha to the dash and declared that she had won the second prize of hundred rupees. Principal ने स्नेहा को डैश पर क्यों बुलाया? तो इसका आंसर हो जाएगा कि प्रिंसिपल ने स्नेहा को थाउजेंड रुपीज़ का प्राइज देने के लिए बुलाया क्योंकि वह सेकेंड प्राइज लाई थी, सेकेंड प्राइज जीती थी। इसे आप नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, what according to Rupesh was useful for his studies? तो इसका उत्तर देखिए, according to Rupesh smartphone, TV, e book and audio visual educational material are useful for his studies. फिर देखिए next question, what according to mister Ramesh was rubbish? Mister Ramesh के अनुसार क्या रबिश है? तो देखिए इसका answer, according to Ramesh watching movie, music video, serials, cricket matches are nothing but wastage of time. These are spoiling the future and education of growing children, so there are rubbish. तो देखिए यहाँ पर बोला गया है कि मूवी देखना, म्यूजिक सुनना, सीरियल, क्रिकेट मैचेस, ये सब कुछ नहीं है, बस वेस्ट ऑफ टाइम है, ठीक है, वेस्ट ऑफ टाइम है। एंड यही सब जो है बच्चों को बर्बाद कर रहा है, बच्चों का फ्यूचर को बर्बाद कर रहा है। तो इसे अब आप लोग याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है what was Mister Ramesh proud of. Mister Ramesh को किस पर गर्व था? तो इसका उत्तर देखिए, Mister Ramesh was proud of his son's result because Rupesh received an international online certificate from a prestigious university. तो इसे आप नोट कर लीजिए, रमेश को अपने बेटे पर गर्व था क्योंकि उसने इंटरनेशनल ऑनलाइन सर्टिफिकेट प्राप्त किया था एक प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी से। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए, Malala Yousafzai has raised a voice for which issue. Malala Yousafzai किस मुद्दे पर आवाज़ उठाई थी? तो इसका उत्तर देखिए, Malala Yousafzai has raised her voice for the education of girls because there is no secondary school for girls in the valley through which girls can fulfil their dreams. तो इसे आप नोट कर लीजिए, याद कर लीजिएगा, मलाला यूसुफ ने खासकर लड़कियों की शिक्षा के लिए आवाज़ उठाया था, उठाई थी, ठीक है, वो गर्ल्स थी तो उठाई थी। फिर देखिए अगला question, with whom did Malala share her Nobel Prize. तो इसका उत्तर हो जाएगा मसा, मतलब मलाला यूसुफज़ई किसके साथ अपना नोबेल प्राइज शेयर की थी? इसका उत्तर देखिए, Malala share her Nobel Prize with Kailash Satyarthi, Kailash Satyarthi के साथ शेयर की थी। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है what is the reaction of the crowd when Sachin enters the field. जब सचिन फील्ड में एंट्री करता है तब लोगों का, भीड़ का कैसा रिएक्शन रहता है? तो इसका उत्तर देखिए, the crowd makes a excessive loud cheering when Sachin enter the field and are very excited. सभी जो लोग रहते हैं, क्राउड रहता है, भीड़ रहता है, वे बहुत जोर जोर से एक्सेसिव लाउड चीयरिंग करते हैं जब सचिन फील्ड पर एंट्री करता है और वे बहुत एक्साइटेड रहते हैं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। ये हमारा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, बट यहीं पर हमारा क्वेश्चन पूरा ख़त्म नहीं हो जाता है और बहुत सारा क्वेश्चन है, बाकी क्वेश्चन भी मैं सेकेंड पार्ट में अपलोड करूंगा। फिलहाल के लिए हम लोग इतना ही करेंगे, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा। What words and phrase in the poem tell us that the poet feels that trees have been misused और हर्ट बाय मैन। तो ये आपका चैप्टर का नाम है अ हेरिटेज ऑफ ट्रीज, ये चैप्टर से लिया हुआ है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर देखते हैं। I saw a man attack a tree today, a line of noble tree mutilated ripped branches Ultimately from their trunks cripples some. तो इस तरीके से इसका आंसर कंप्लीट हो गया है। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। जितना भी यहाँ पर मैं क्वेश्चन बताया हूँ, अप्रोक्स टेन टू ट्वेल्व क्वेश्चन बताया हूँ, सभी को आपको याद कर लेना है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और बाकी इसका पार्ट टू भी आएगा, इसमें मैं और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को बताऊंगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। Thank you for watching video, have a good day.